ये विडियो उन दोस्तों के लिए है जिन्होंने अपना बी ए कंप्लीट कर लिया और अब वो एमे करने की सोच रहे हैं अगर आप एमे करने की सोच रहे हैं तो आपको पता होगा कि एमे में एडमिशन लेने से पहले हमें में एमे एंट्रेंस एक्जाम देना होता है जिसको हिंदी में परवेस परिक्षा कहा जाता है तो इस परवेस परिक्षा को अगर आप क्वालिफाई कर पाएंगे तभी ही आपको में में एडमिशन मिलेगा तो बच्चे को यह कंफूजन रहता है कि ज्यादा तर उनिवर्सि पुझे जाएंगे हम तैयारी केसे करें तो अगर आपके मन में भी यह सब डाउट है यह सब कंफूजन है तो आप बिल्कुल सही विडियो में आए हैं आज के इस विडियो में मैं आपको बताऊंगा कि अगर आप में एंट्रेंस की तैयारी कर रहे हैं में में एडमिशन लेने की सोच रहे हैं तो आपको किस लेवेल की तैयारी करने पड़ेगी किन टॉपिक्स को पढ़ना पड़ेगा कितना पढ़ना पड़ेगा कैसे पढ़ना पड़ेगा तो इन सब विषय पर आज हम लोग चर्चा करेंगे इस्पेशिली यह वीडियो हिंदी के विध्यार पाने के लिए हम लोगों को यह प्रवेश्प परिक्षा को उत्रिड करना होता है इसको क्वालिफाई करना पड़ता है तब जाकर हमारा MMA admission होता है और एक बात जैसे ही आप BA के final semester को complete करते हैं कहने का मतलब कि 6 semester की परिक्षा देते हैं उसके बाद मातर 20 और 25 दिन का ही आप लोगों को समय मिलता है इस परिक्षा की तयारी करने के लिए कहने का मतलब कि आपको समय कम मिलता है और बहुत कम समय में आपको MA entrance की तयारी करनी होती है MA entrance 100 marks का रहता है और यह category wise मतलब की ST, OBC, SC इस तरह से sport quota इस तरह से category wise रहता है और आप कि इस department के लिए apply कर रहे है उस department क मताबिक seat भी रहता है ठीक है जैसे हमारे यहां की बात करें तो अरुणाचल प्रदेश की university में जैसे हिंदी department की बात करें तो total 58 seat होता है और यह 58 seat भी category wise divide होता है ठीक है तो कहने का मतलब competition तो है उस 58 seat के लिए हमारे यहां लगबग 500 से 600 बच्चे आवेधन करते हैं तो अच्छे university जैसे बी एच यू जेन यू यह सब में इसके मुताबिक competition और थोड़ा हाई रहेगा लेकिन मेरे इन सब बातों को सुनकर आपको डरना बिल्कुल नहीं है घवराना बिल्कुल नहीं है अगर आपको confusion है MA entrance की तयारी हम कैसे करें किस topics को पड़े कितना पड़े त किन-किन बिसे को आपकी तरीके से अगर पड़ कर जाएंगे तो आपका selection पका है तो बस वीडियो को complete देखे अंत तक बने रहे बीच में skip मत करें अगर आपको MMA admission चाहिए तो इस वीडियो को जरूर देखना अगर आपको लगता है मुझे नहीं चाहिए तो आप skip कर सकते है लेकिन अगर आपको admission चाहिए तो वीडियो को complete देखना क्यूंकि ये वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा helpful रहने वाला है जिए मैं फिर से आपसे एक बार कह रहा हूँ कि मेरे बातों को सुन कर और इतने कम समय में हम किस तरह से तैयारी करें इन सब चीजों को लेकर डरना बिल्कुल नहीं है घवराना बिल्कुल नहीं है सच है कि विपति जब आती है, कायर को ही दहलाती है, सूर्मा नहीं विचलित होते, छड़ एक नहीं धीरज खोते, बिग्न को गले लगाते हैं, काटो में राह बनाते हैं तो चलिए इसी के साथ आज के इस विडियो का सुवारम करते हैं, सुवारम करने से पूर्व नमस्कार दोस्तों, दिस इस सागर विश्व कर्मा और आप सभी का मेरे वे टू लर्णिंग एस वी चैनल में बहुत-बहुत स्वागत हैं तो सबसे पहला काम आपको यह करना है कि अगर आप किसी पर्टिकुलर इनवर्सिटी के लिए तैयारी कर रहे हैं, अगर हो सकता है तो आपको कोशिस करें, अगर सलेवस मिलता है, तो क्या बात? अगर नहीं भी मिलता है, अगर आपको सलेवस नहीं दिया जाता है, तब भी घबरानी की बात नहीं है, मैंने जब MMA entrance दिया था, तब मैं भी यहां की इनवर्सिटी में गया, वहां के PS से जब मैंने बात की, तो उन्होंने मुझे सलेवस दिया था, हाला कि सभी को नहीं दि हो गया है, लेकिन सलेवस है मेरे पास, तो उस सलेवस के मुताबिक आज मैं आपको बताने वाला हूँ की हमें क्या क्या पढ़ना है, तो आप सोच रहे होंगी कि इस सलेवस से हम दूसरी university के लिए कैसे पढ़े, तो मैं आपको बता दू कि University चाहे कोई भी हो, आपको इन ही सब सलेवस से आज में आपको दिखाने वाला हूं उन्हीं सलेवस से ही प्रस्न पूछा जाएगा और प्रस्न कहां से पूछा जाएगा जो आपने अपने बीए लेवल में पड़ा है जिस सब्जेक्ट में आपने मेजर लिया है तो उस सब्जेक्ट में आपने बीए में क्या क्या पढ़ा है, वहीं से आपको प्रस्थ पूछे जाएंगे, इसके लिए अलग पेपर से अलग से विशे से आप से प्रसन नहीं पूछा जाएगा, इसलिए मैं कह रहा हूं को घबराने की आवश्चक्ता नहीं है, बिये में अगर आप हिंदी में अपने मेजर किया तो बि सलेबस है जब हमने अपना MMA एंट्रेंस दिया ता और इसी सलेबस को पढ़कर हमने में हम क्वालीफाइब उत्यूद में प्रस्न होए है तो आप देख सकते हैं सलेबस समतिकिवल आपके समक्ष है और इनotherap谢 दिया गया है वहीं से आपको आपके परिछा में प्रस्न पूछे जाएंगे. तो सबसे पहला क्या है, हिंदी साहित्य का इतिहास जिसको आपने BA में जरूर ही पढ़ा होगए ना, उसके बाद दूसरा है भारतीय काब्यसास्त्र, उसके अंतर्गत फिर आ जाता है, पास्चात्य प्राश्नब पूछने वाले है तो आप यहां पर सलेबस देह कर आपको घबराहट हो रही होगी कि syllabus जो है इतना बड़ा है और हमारे पास समय जो है वो बहुत कम है तो ऐसे इस्तिती में हम कैसे पड़े इतने vast syllabus इतने बड़े syllabus को हम complete कैसे करे हमारा selection होगा या नहीं तो तमाम प्रस्न आपके मन में उठ रहे होंगे इसलिए ये वीडियो में आपके सामक्स लेके आया हूँ कि अगर आपके मन में सवाल उठ रहा है तो आज आपको मैं बताऊंगा कि ये जो बड़ा सा syllabus देख रहा है इस बड़े से syllabus को आप लोग को कम से कम दिन में किस तरह से complete करना है ताकि MA में आपका selection हो जाए तो चलिए एक एक बिसे को समझने का प्रियास करते हैं कि आपको वहाँ पढ़ना क्या है और कितना पढ़ना है सबसे पहले एक ही पंक्ती में मैं एक लाइन कहूंगा आपको केवल बुलेट पॉइंट्स पढ़ने है क्या कहा मैंने मैं फिर दोर आता हूँ आपको केवल बुलेट पॉइंट्स पढ़ने है सबसे पहले आप कौन सा काम करेंगे आप उस बस को पकड़ेंगे ठीक है उस बस को पहले बस में सवार हो लेंगे उसके बाद ही आप घर पहुंच पाएंगे तो यहां मेरा कहने का मतलब कि पहले आप बस पर तो चड़ जाए पहले MMA entrance exam को क्लियर करके MMA admission तो ले ले फिर विस्तार के साथ में पढ़ना क्यूंकि MMA तो आपको इन सब विस्तार के साथ में अवश्य ही पढ़ाया जाएगा इसलिए पहले बस पर चड़ ले घर पहुंच ले फिर धीरे से बेट कर आराम से विस्तार के साथ में पढ़े तो यहां कहने का मतलब कि पहले MMA entrance को क्रेक कर ले MMA admission ले फिर विस्तार से पढ़ना अभी MMA entrance को क्रेक करने के लिए उसमें qualify होने के लिए आपको bullet points को पढ़ कर जाना होगा क्यूंकि आपके पास समय कम है तो अब bullet points कौन कौन से हो सकते हैं जैसे मैं आपको बता दू कि हिंदी साहित इतिहास की बात करे तो यहां पर आपको क्या पढ़ना होगा देखे इतिहास लेखन की परमपरा आपने सुना होगा और बीए में आपने पढ़ा भी होगा तो इसको फिर से revise करें यहां से bullet points निकालिए उसके बाद पढ़िए इतिहास लेखन की परंपरा हिंदी साहिते इतिहास लेखन की परंपरा में किन-किन ग्रंथों का महत्व है जैसे गार्षा दतासी गार्षा दतासी ने एक ग्रंथ लिखा साहिते इतिहास ग्रंथ लिखा जिसका नाम ता इस्तिवार दला लेत्वेतर एंदुई एंदुस्तान और इसका प्रकाशन कब हुआ था इसका प्रकाशन दो भागों में हुआ था 1839 इस्वी और 1847 इस्वी ठीक है गार्सादताजी फ्रेंच के विद्वान थे तो यह एक बुलेट पॉइंट्स हो गया तो यहां से आपके परिक्षा में डेफिनेटली दो तिन प्रस्ण पूछे ही जाते हैं साहीतिय इतियास लेखन की परमपरा से ठीक है तो आपका दो तिन मार्क तुम्हें ने सेक्वेर करा ही दिया यहां से अवश्य ही प्रस्ण पूछा जाता है तो इसी तरह से और भी कितन प्रकाशन की थी उसको याद रखना है उसी तरह से शीव सिंग सरोज किस ने लिखा था शीव सिंग सेंगर ने इसका प्रकाशन हुआ था 1883 को इस तरह से आपको याद करके जलना है फिर जर्जगीरियेशन दमर्देन वर्ने कूलर लिट्रेचर ओफ हिंदुस्तान जिसका प आपको पढ़ना है पढ़ना अवश्य यहां से यहां से प्रस्ण पूछे जाते हैं ठीक है और यहां पर जैसे गिरियेशन का मैंने The Modern Literature of Hindustan ठीक है The Modern Vernacular Literature of Hindustan जो कहा उसमें से और एक bullet points निकल कर आता है जैसे Dr. Kisori Lal Gupta ने इसको सही माइनों में साहिती इतिहास का पहला ग्रंथ माना क्यूं क्यूंकि इसमें कालक्रम अनुसार लिखा गया था ठीक है इससे पहले जो था वो alphabetical order में था ठीक है तो यहां पर कालक्रम के अनुसार है तो यह भी एक bullet points है इस तरह से आप लोग को bullet points निकालना है और उसको पढ़ना है फिर मिस्त्र बंदू का मिस्त्र बंदू भी नौत इस तरह से साहिती इतियास लेखन ग्रंथ में कितने ग्रंथ है उन सबको याद कर लेजेगा फिर दोराता हूं रचनाकार का नाम याद करिए ग्रंथ का नाम और प्रकासंति ठीक है उसके बाद दूसरा मतपूर्ण विशह है जिससे अवश्य प्रस्न पूछा जाता है नामकरण एवं सीमाकन ठीक है आपने पढ़ा होगा बीए में इसको भी तो कठिन कठ सब्राने की भी बात नहीं है बिल्कुल पॉजिटिव रहे आलीज वेल ठीक है नामकरण एवं सीमाकन आपको पढ़ना है मतलब कि हिंदी साहिति को कितने भागों में बाटा गया आधिकाल भक्तिकाल रीतिकाल उसके बाद आधुनिक काल ठीक है और इन चार भागों में ब भाराओं में बाटा गया उसी तरह से रितिकाल है ठीक है फिर आधुनिकाल आधुनिकाल में भी भरत इंदु यूग चायाबाद दिवेदी यूग इस तरह से तमाम यूग है उन सब को पढ़ना है में में चीजों को पढ़ना है पूरा भरत इंदु यूग को पढ़ने मत जैसे ईक्जामपल लले टि आचारी राम चंद्र सुेखल आधीकाल को संबत 2050 से 1375 तक के समय को आधीकाल की मान्यता देते हैं। लेकिनक्वे आधीकाल को आधीकाल नहीं। लेकिन केते हैं क्या कहते हैं बीर गठा काल कहते हैं। आचारे राम चंद्रसूकला, आदिकाल को बीर गता काल कहते हैं, तो ये बुलेट पॉइंट से, इसी तरह से आपको किन-किन रचन साहिती इतियास गरंद के रचनाकारों ने क्या-क्या नाम दिया, कौन सा समय सिमाकन दिया, उन सब को आपको याद करना है, जैसे आदिकाल क को मिस्र बंदुओं ने आरम बिक काल कहां वही हजारी प्रसाद दिवेदे ने आधी काल कहा जिस नाम से आज हम लोग पढ़ रहे हैं उसी तरह से इसके याद करिए उसके बाद सीमा कन को कौन से समय से कोसे समय तक उसकर को मानियता दी जातीए तो इस तरह से आप लोग को bullet points को याद करके चलना है तो hope कि आप लोग पढ़ लेंगे उसके बाद next है ति रचनाकार एवं उनके द्वारा लिखे गए रचना है ठीक है जैसे अभी मैंने कहा आदीकाल आदीकाल में कौन-कौन से रचना हुए ठीक है आदीकाल में कौन-कौन से स साहित्य लिखे गए जैसे राज साहित्य जेन साहित्य लोकिक साहित्य ठीक है उसी तरह से रासो साहित्य इस तरह से कौन-कौन से साहित्य लिखे गए और उस साहित्य के प्रमुक कभी जो है प्रमुक रचनाकार कौन-कौन है उसको आपको याद करना जैसे सिद्ध साहित् सरप्पा, लुईप्पा, सवर्पा ये सब सिद साहित्य के प्रमुख कभी एवं रचनाकार है और उनके रचनाओं को भी याद करिए आपके परिक्षा में प्रफशनों पुछा जा सकता है कि जैसे सवर्पा कि साहित्य से रिलेटेट है तो आपको बताना होगा कि ये सिद साहित्य से है उसके बाद उनके रचनाओं को अवश्य याद कर लीजे यही सब चीज पढ़ना है उनके जैसे उनके रचनाओं को याद करिए लेकिन उनके रचनाओं को पढ़ना अवश्यक नहीं है केवल उनके रचनाओं को याद करिए और उस रचना का अगर प्रकासन है प्रमारिक है तो उसको भी अवश्य याद करिए जैसे for example रासो साहित्य की बात करें तो पृतिवी राज रासो आपसे पूछ सकते हैं कि पृत प्रमुक रचनाकारों को निकाल लीजे प्रमुक रचनाकारों के विशे में थोड़ा सब पढ़ लीजे क्योंकि उनके विशे में अविश्य से पूछा जा सकता है उसके बाद उनके रचनाओं को पढ़िए कि कौन-कौन से रचना है for example जैसे बात करें सूर्दास की तो पूच सकते हैं कि रचनाकार के अब को कहना होगा सूर्दास की तो इस तरह से याद करें चलिए रितिकाल में इसी तरह सल्द किकाल तीन काभिय धारा है आपको देखने मिलता है रिति-शिद, रिति-बद, रिति-मुग्द, उन तीनों ही काभिय धारा के प्रमुकभियों को पढ़िये, उनके रचनाओं को पढ़िये, फिर नेक्स आईए आधुनिक काल में, यहां से आप से सबसे ज़्यादा प्रस्न होगा, आधुनिक काल जो है बहुत बास्ट है, बहुत बड़ा है, तो और आधुनिक काल से प्रस्न भी भर भर के आते हैं, इसलिए आपको आधुनिक काल पर थोड़ा सा विसेश ध्यान देकर पढ़ना होगा, आधुनिक काल को जैसे भरत इंदु यूग, दिवेदी यू तो इस तरह से कई यूगों में बाटा गया, उन सभी यूगों को पढ़ लिजे, कौन से यूग का नाम करण क्या है, ठीक है, उसके बाद किसके आधार पर जैसे भरत इंदु यूग, भरत इंदु हरिश्चंद्र जी के नाम के आधार पर भरत इंदु यूग रखा गया, ठीक है, उसी तरह से इस यूग का समय सिमाकन कोन सा है, उसको याद करिए, फिर भरत इंदु यूग के प्रमुक रचनाकार कोन है, उसको याद करिए, उसके बाद उसी तरह से दिवेदी यूग चाया बाद तो इस तरह से याद करके चलिए, उनके रचनाओं को याद इससे भर भर परकेस के तो अब अब देसे क्या कि आफो परणा और जैसे पहली उपण्यास कों से हिंदी का पहला उपण्यास कोटाहेव हिंदी का पहला नाटक कों ने तो उसकी बात करें तो यह यह पुरिक्षागू पझीजाव पहल Groundh ahh माना जाता है उसी तरह से पहला नाटक पहला कहानी पहला निमबंद पहली आत्मकता पहला आलोचना आत्मग्रंद तो इस तरह से आपको पहला पहला तो याद करके चलना है और इस पहले पहले से दो कोईशन तो अबश्य ही फसने वाला है उसी तरह पहली कहानी कौन सी है इं को याद करिए उपनियास पहली-पहली को याद कर लीजिए उसके रचनाकार को याद करिए और उसके प्रकासन को याद करिए उसी के साथ में इसका किस पत्रिका में प्रकासन हुआ उसको भी याद करिए आपको पता होगा कि आदुनिक काल से हिंदी पत्र-पत्रिकाओं का भी उद्भव और विकास हो चुका था इसलिए आपको फिर उसको भी पढ़ना है हिंदी पत्र पत्रिकाओं का उद्भव और विकास को भी पढ़िये कि प्रथम पत्रिका कोंसी है कोंसी पत्रिका का कितना योगदान रहा उसको भी पढ़ना आवश्यक है और कोंसे पत्रिका के संपादक कोन रहे कब तक रहे इन सब चीज़ को में में चीज़ों को बुलेट पॉइंट्स को ही आपको पढ़ना है ना कि सभी चीज़ों को पढ़ना है जैसे सरस्पति पत्रिका के कोन रहे संपादक इस तरह से आपको पढ़ना है उसी तरह से कौन से आलोचना आत्मक ग था तब भी हमें भी काभी सास्त्रव बहुत ही तफ सब्जेक्ट लगता था ठीक हमें समझ में नहीं आता था क्यूंकि यहां पर संस्कृत के आचारिय द्वारा हमें उनके कहे गए परिभासाओं को समझना होता था जो कि स्लोक में होती थी तो कठीन तो है लेकिन नामुम्क से समझाओ मेरा उदेश्य यही है क्योंकि हम जब यह में गए थे तो 10-12 तक होता क्या था कि हम लोगों को ज्यादा से ज्यादा अधिक से अधिक लंबा कोईशन का एंसर कितना लिखना होता था पांच लाइन तो पांच लाइन के एंसर को हम लोग रट्टा मार के चले जा अब सोचके देखिए चार-पांच पेज का उत्तर को याद करना कितना कटिन है कहां पांच लाइन लिखा करते थे और कहां यहां पांच पेज लिखे तो यहां पर हम लोगों को चीजों को समझ कर जाना होता है ना कि रट्टा मार कर कुछ-कुछ चीजे ऐसे होते हैं जिस इस पर भी आपको केबल बुलेट पॉइंट्स को ही पढ़ना है आपको पता होगा काभिय सास्तर में छे संप्रदाई हमें देखने को मिलता है कौन-कौन से रस संप्रदाई अलंकार रीटी ध्वनी वक्रोक्ति और ओचितिय ठीके संप्रदाई सिद्धान आपको प्रवर्तक को अबश्याद कर लीजे यहां से दो प्रस्ण श्योर आने वाला है तो यहां भी आपको दो मार्की मैंने गैरंटी दे दी जैसे रस संप्रदाई के कौन है आचारिय भरत्मुनी अलंकार संप्रदाई के आचारिय बामा रीति संप्रदाई के आचारिय बामन बामा और बामन दोनों में भी confusion होता है देख लीजे कि अलंकार का बामा है उसके बाद रीति के बामन है धोनी के आचारिया आननवर्दन वक्रोक्ति के आचारिय कुंतक ओचित्य के स्रेमंद्र साइट पर आप देख सकते हैं इसको तो याद करके लखिए इसको केबल एंटरेंस एक्जाम के पॉइंट आप याद करके रखिए जब तक आप पढ़ रहे हैं पढ़ने के बाद अगर आप सिचक बन जाते हैं आप दूसरों को पढ़ाते हैं तब भी यह काम आने वाला इसको चाट कर रख लीजे एक प्र इन लोगों ने इस संप्रदाई को लेकर क्या परिभासाएं दी उसको याद करना आवश्यक है उससे आपसे प्रस्न पूछा जा सकता है जैसे रख संप्रदाई की बात करें तो आचारिय भरत्मुनी कहते हैं कि विभाव नूभाव वेवचारी सयोगात रख निस्पत्ति कहने का मदलब विभाव अनुभाव वेवचारी भाव के सयोग से ही रख की निस्पत्ति होती है तो आपसे ये स्लोग देकर पूछ सकते हैं कि ये स्लोग किस की है तो आपको कहना है आचारिय भरत्मुनी की वहीं अलंकार की बात करते हुए आचारिय बामाजी लिखते हैं लगता है मानो वो कोई इस्त्री हो और वो बिना अलंकार की हो तो आपको पता होगा की लड़किया मेक तो उसंदर दिखने के लिए तो उसी तरह से अगर काभिय को भी अलंकरीत का प्रियोग नहीं किया गया तो ऐसा लगता है मानों बिना मेकप के हमने कोई लड़की को देख लिया हो जो ड्राव नहीं हो सकती है जो कर रहा हूं उसी के साथ इस तरह से आप लोग याद करके चलिए फिर पासचात्य काभी सास्तर में हम किने पढ़ते हैं कि प्लेटो अरुस्तू लॉणजाइनेस उस तो अनुकरन सिद्धान किसकी पूछ सकते तो आपको कहना होगा प्लेटो है उसी तरह से प्लेटो के सीष्चे कौन है आप से पूछा जा सकता है अरस्तु के गुरु कोन है पूछा जा सकता है तो यहां से बुलेट पॉइंट्स को निकाल कर याद कर लीजे, हो जाएगा, आपको बिल्कुल डीटेली पढ़ने की जरुरत नहीं है रस संप्रदाई के आपको प्रवर्तक को पढ़ना है, उसके बाद और कौन-कौन से आचारे हुए जिन्होंने रस का समर्तन किया और उन्होंने रस के लिए कौन सी परिभासा है दी उनको पढ़ लीजे काफी है फिर नेक्स आते हैं भासा बिग्यान भासा बिग्यान भी एक tough subject है तो भासा बिग्यान में हम किन किन भी शयों को पढ़े बासा बिग्यान में सबसे तो भासा के अबलेक्षण को पढ़ लिजे, स्वर और वेंजनों को पढ़िए, स्वर और वेंजन से बहुत प्रस्ण पूछे जाते हैं, उनके वर्गी करन को, स्वरों के वर्गी करन, ठीक है, जीवा के अनुसार, अस्पर्स के अनुसार, जिस त देखो प बोलते हुए हमें उपर और नीचे का होट का मिला होता है तो यह ओस्ट वेंजन है ठीक है इस तरह से आप लोगों को याद कर लेना है पूछ सकते हैं कि सुवर कितने हैं कौन से वेंजन की पहचान क्या है आप से पूछ सकते हैं उन सब को पढ़िये उसी के साथ उ हिंदी अब परियोजन मुलक हिंदी से भी भर भर कर पूछा जाता है अब इसमें हम क्या पढ़े परियोजन मुलक हिंदी में आप राज भासा को पढ़ लिजे जो जिस पर मैंने ओल्रेडी वीडियो बनाया हुआ है आप देख सकते हैं स्वर और वेंजन पर भी है आप मे जितने भी आर्टिकल से उसको पढ़के जाईएगा वहां से प्रस्न पूछे जाते हैं उसके बाद राज भासा को लेकर जो अदिनियम थे उसको पढ़िएगा रास्त्रपती के नीदेश उसको पढ़िएगा उसके बाद में बिग्यापन नोट्स उन सब को भी हलका हलका स समझ कर जाएगा वहां से भी प्रस्न पूछे जाते हैं जन संचार माध्यम ठीक है रेडियो टेलिविजन इस तरह से यहां से थोड़े बहुत प्रस्न आते हैं तो आप लोग को केबल बुलेट्स पॉइंट्स को वहां से छाट कर निकालना है और पढ़ना है तो इस तरह स एक्जाम दीजिये देने के बाद किन किन का सेलेक्शन हुआ मुझे कमेंट जरूर करिएगा कि मेरा सेलेक्शन हो गया क्यूंकि आप लोग की सफलता में ही हमारी खुसी है तो आसा करता हूँ इस वीडियो को देखकर आपको पता चला होगा कि में एंट्रेंस की तयारी हमे किस प्रकार से करनी है, कितने लेवेल में करनी है, ताकि हमारा selection हो जाए, ठीक है, तो इस तरह से बिल्कुल कम पढ़ना है, मेन मेन चीजों को पढ़कर जाना है, selection हो जाएगा, बिल्कुल निश्चिंत रहे, उम्मीद करता हूँ, यह वीडियो आपके लिए helpful रहा होगा, आप मुझे कमेंट कर सकते हैं, अपने दोस्तों को भी शेर करें, ताकि उनको भी सहायता प्राप्त हो, उसके बाद बेल आइकन को दबा कर ओल पर क्लिक अवश्य कर दें, मुझे उम्मीद है आपने किया होगा, तो मिलते हैं आप से बहुत ही जल्दी, किसी अन्य विसे के सा तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, नमस्कार